numerical 6.5 क्या कह रहा है, देखिए दो चीज़ें हैं, बहुत जल्दबाजी में न्यूमेरिकल मत समझिएगा, ठीक है, हाँ नहीं तो दिक्कत हो जाती है ना। अब आप किसी जल्दी से कहो why are you, I am fine, समझ गया जल्दबाजी में। <laughs> तो जल्दबाजी ना समझिएगा, क्योंकि इंग्लिश में न्यूमेरिकल लिखा है ना। लिखा है 1 मीटर लॉन्ग मेटेलिक रॉड, क्या दिया है, एल। तो सबसे पहले तो आप लिखेंगे भाई गिवन क्या क्या है, एल इज इक्वल टू दिया है 1 metre. 1 metre long metallic rod is rotated with an angular frequency of, अच्छा सुनिए ध्यान से, फ्रीक्वेंसी को हम लिखते हैं एफ से, कैसे लिखते हैं, एफ से, और इसकी जो यूनिट होती है वो वाइब्रेशन पर सेकंड या पर सेकंड होती है। अगर एंगुलर फ्रीक्वेंसी यूज करते हैं तो वो ओमेगा होती है, और उसकी यूनिट रेडियन, मतलब ओमेगा को एंगुलर वेलोसिटी भी कहते हैं और एंगुलर फ्रीक्वेंसी भी कहा जाता है।
नहीं नहीं, ओमेगा की यूनिट केवल पर सेकंड दे दे।
नहीं नहीं ऐसा नहीं देते हो, अरे एनसीईआरटी में देते होंगे तो पर सेकंड दे तो एफ है, वो ओमेगा नहीं है, वहाँ से ओमेगा निकालना पड़ेगा। अगर उन्होंने आपसे एंगुलर फ्रीक्वेंसी दी है और यूनिट दी है पर सेकंड, तो आप ओमेगा को टू पाई एफ करके वहाँ एफ रखिए आप, ठीक है। तो ओमेगा दिया है आपका 400 रेडियन पर सेकेंड, 400 रेडियन पर सेकेंड। यूनिट पे ध्यान रखिएगा कि एंगुलर फ्रीक्वेंसी या दे दी तो आप कहेंगे नहीं वो तो आपका ओमेगा है ना। About an axis normal to the rod passing through the one end. जब नॉर्मल टू द रॉड बोलेंगे तो थीटा क्या लिखेंगे आप, जीरो, क्योंकि अभी हम रॉड को घुमा रहे थे ना ये ऐसे ही, तो रॉड जब ऐसे घूम रहा था, ऐसे घूमा था ना, इस जो टॉपिक अभी हमने प्रूफ किया है उसमें ये रॉड ने एरिया कवर की थी, एरिया वेक्टर परपेंडिकुलर होता है ना, और मैग्नेटिक फील्ड भी परपेंडिकुलर, तो जो एंगल लेते हैं वो किसके किसके बीच लेते हैं, magnetic field and area vector. तो थीटा यहाँ क्या लिया जाएगा, जीरो, थीटा यहाँ जीरो कर दीजिए, जरूरत है नहीं लेकिन कर दीजिएगा। Normal to the rod, the other end of rod is connected with the circular metallic ring. Actually में जब दूसरी जो दूसरा एंड है ना वो एक मेटेलिक रिंग से कनेक्टेड है, तभी तो करंट फ्लो हो जाती है। केवल रॉड अकेले घूमेगी का तो करंट थोड़ी फ्लो होगा। तो एक मेटेलिक रिंग से जुड़ा हुआ है। A constant and uniform magnetic field, जो मैग्नेटिक फील्ड है बी 0.5 टेस्ला, 0.5 टेस्ला इसमें क्रिएट किया गया है, ठीक है। Is parallel to the axis everywhere. तो पैरेलल टू द एक्सिस बोले तो ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है, इसके पैरेलल है। Calculate the EMF induced between the ends of the rod and ring, centre and the ring. EMF आपको करना है, अभी पढ़ चुके हैं आप थोड़ी देर, क्या कोई रॉड अगर ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से ऐसे रोटेट होती है तो रॉड और एंड्स के बीच में, रॉड के दोनों एंड के बीच में जो ईएमएफ होता है वो कितना होता है, half B omega L square, omega square L.
ओमेगा एल स्क्वायर। रख दीजिए वैल्यू उठा करके। Half B is what, B is 0.5, omega is what 400, L square is what 1। ये बढ़िया है, 1 आ गया, वाह। ये आ गया 200, पाँच दूनी दस, दो जीरो, एक डेसिमल कितना आएगा, 100 आएगा। 100 वोल्ट का पोटेंशियल होगा। और अगर आपसे कह देते कि इस रॉड का रेजिस्टेंस आर है तो करंट भी बताइए, क्योंकि करंट यहाँ फ्लो होने के चांसेस हैं कि नहीं है, करंट यहाँ पर फ्लो हो जाएगी, ठीक है। तो करंट की वैल्यू ई अपान आर से निकाल लेते, ठीक है, नोट।